तो हेलो गाइस, मैं हूं यश और आप देख रहे हैं हमारा team eagle gaming esport channel. तो गाइस यहाँ पे आपको स्पोर्ट्स से रिलेटेड कंटेंट मिलते हैं और मिलते रहेंगे। तो गाइस आज का वीडियो का टॉपिक होने वाला है free fire indian championship 2021 fall. और फॉल का मतलब मैं बता देता हूँ 2021 फॉल क्यों रखा उन्होंने नाम। जो ईयर के लास्ट सिक्स मंथ में आता है वो फॉल होता है, और जो ईयर के फर्स्ट सिक्स मंथ में आता है वो स्प्रिंग होता है, ठीक है। आपका ऐसे बता दिया नॉलेज के लिए, ठीक है। तो इसके बारे में मैं फुल डिटेल्स दूंगा video में, तो video को आपको पूरा देखना है विदाउट स्किप। कब आएगा, इसका डेट क्या है, इसमें कितना प्राइस पुल होगा, इन गेम क्वालिफायर कैसे होंगे, रजिस्ट्रेशन कैसे होगा, ठीक है। तो गाइस चलो video स्टार्ट करते हैं बिना किसी देर के। तो गाइस जैसे कि आप स्क्रीन पे देख रहे हो, free fire ने ऑफिशियल ने अपडेट कर दिया इंडियन चैंपियनशिप के बारे में। और गाइस ये शायद अगले ही मंथ होगा, मेरे को लग रहा है ये tournament अगले ही मंथ हो सकता है, अगले मंथ डेट मुझे लग रहा है, लेकिन आगे पीछे भी हो सकता है, मैं कंफर्म नहीं बता रहा हूँ। लेकिन पिछले साल भी अगस्त के मंथ में ही हुआ, तो इस साल भी ऐसा ही लग रहा है। तो गाइस इसका prize pool seventy five lakh rupees है और एटीन टीम्स क्वालिफाई होने वाली है। और वो एटीन टीम्स कैसे क्वालिफाई होंगे वो भी मैं बता दूँ। जो अपने इन गेम क्वालिफायर इसमें से फोर्टी एट टीम्स होंगी और फोर्टी एट टीम में से भी डिवाइड करके ट्वेल्व टीम्स शायद अपनी प्रो अपनी क्वालिफाई की जाएंगी उसमें से सेमीफाइनल सेमीफाइनल करके। फिर उसके बाद तीन ग्रुप्स डिवाइड करेंगे एटीन टीम्स के, छः छः टीम्स के, ठीक है। अब ट्वेल्व टीम्स तो आपको पता चल गई कौन सी होंगी। और बाद में है ना जो अपनी बाकी की छः टीम्स है जो प्रो लीग का फाइनल होने वाला है ना, उसमें से टॉप सिक्स टीम सीधा क्वालिफाई होंगी ffic के लिए, ठीक है। और इसके बाद विंटर भी होने वाला है, प्रो लीग विंटर, तो उसका डिटेल चाहिए आपको तो मेरे कमेंट करके बताओ, मैं उसका video भी बना दूंगा, ठीक है। तो गाइस ऐसी होने वाली है, मतलब ऐसा प्रो लीग की भी क्वालिफाई होंगी, मतलब प्रो लीग के टॉप फाइनल में फाइनल टॉप में से सिक्स टीम्स निकाली जाएंगी, ठीक है। और इन गेम क्वालिफायर होकर आपको भी खेलने का चांस मिल सकता है, उसके लिए आपको अभी से मेहनत करनी होगी, अभी से प्रैक्टिस करना स्टार्ट करना होगा। और विदाउट गन स्किन होता है तो आप विदाउट गन स्किन ही करना तो उसके लिए अच्छा होगा। और जिसका जैसे ही रजिस्ट्रेशन आता है इन गेम मैं उसके ऊपर video बना दूंगा कैसे रजिस्ट्रेशन कर सकते हो आप। और मैं थोड़ा डिटेल्स बता देता हूँ रजिस्ट्रेशन के बारे में। उसमें आपको फोर्टी से लेवल ऊपर चाहिए और डायमंड वन रैंक चाहिए आपको, कम से कम आपको वो tournament खेलना है, ठीक है। तो रैंक तो मेंटेन रखना ही पड़ेगा। और इसकी और नीचे कुछ डिटेल दिए वो आप इस वेबसाइट पे आके देख सकते हो, पढ़ सकते हो पूरा डिटेल्स में। इसकी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, उधर जाना। और ये ऑफिशियल वेबसाइट है, इसमें कुछ फेक नहीं है, ठीक है।
ये पूरा ऑफिशियल वेबसाइट है, इधर पूरा अपडेट रहता है। अब कौन सी टीम क्वालिफाई होंगी ये तो प्रो लीग का फाइनल होने के बाद ही पता चलेगा टॉप सिक्स टीम्स। और जो इन गेम क्वालिफायर होंगे उसमें से भी शायद ट्वेल्व टीम्स होंगी। और गाइज अगर इसके बारे में और कुछ अपडेट आता है डेट के कंफर्म, मैं उसके बारे में आपको बता दूंगा, ठीक है। लेकिन आप आप अभी से प्रैक्टिस करना चालू कर दो। तो गाइज आज के video में इतना ही। अगर video अच्छी लगती तो video को लाइक ज़रूर कर देना और ऐसी ही स्पोर्ट्स से रिलेटेड कंटेंट के लिए चैनल को सब्सक्राइब और बेल नोटिफिकेशन ऑल पे सेट कर देना। जैसे ही मैं मतलब अपडेट आएंगे कुछ प्रो स्पोर्ट्स से रिलेटेड कुछ भी, तो मैं आपको सबसे पहले दे दूंगा, ठीक है। तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। एक एक सब्सक्राइबर और एक एक लाइक से आपका मोटिव मेरा मोटिवेशन बढ़ता है। सॉरी आपका ही बोल रहा था मैं। तो गाइस चलो आज की video में इतना ही, बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब के लिए।